नमस्कार दोस्तों, GK SURENDRA YADAV पर आपका हार्दिक स्वागत है। देखिएगा, कल की ताजा ताजा न्यूज आई है कि 50 जिले जो थे उनको स्थायी कर दिया गया है। इससे आपकी जो आने वाली एग्जाम्स है उन पे क्या-क्या इफेक्ट पड़ने वाला है, हम आज उन्हीं के बारे में चर्चा करने वाले हैं। देखिएगा, 50 जिले जैसे ही फिक्स हुए हैं तो क्या राजस्थान के भूगोल में जो हम पुराना पढ़ रहे थे उस आधार पर पढ़ना है या फिर एग्जाम में नया आएगा इस आधार पर पढ़ना है। देखिएगा, इस सभी संशय को हम खत्म करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको थोड़ा सा कल की न्यूज पे लिए चलता हूं, फिर उसके बाद में हम उस टॉपिक पर चर्चा करेंगे। देखिएगा, यहां पर राजस्थान सरकार राजस्व ग्रुप 2 यानी राजस्व विभाग की एक न्यूज है दोस्तों, और यहां पर इस न्यूज की बात करें तो देखिएगा, इस न्यूज के बारे में यदि हम बात करते हैं तो इन्होंने क्या आदेश जारी किया है कि यहां पर कहा है कि नवगठित 17 जिला कलेक्टर कार्यालयों, जिनमें उन्होंने नाम लिया है कि अनूपगढ़ है, बालोतरा, ब्यावर, डीग, डीडवाना, कुचामन, दूदू, गंगापुर सिटी, केकड़ी, कोटपूतली बहरोड, खैरथल, नीमका थाना, फलोदी, सलूम्बर, सांचौर, शाहपुरा, शाहपुरा और एक जयपुर ग्रामीण व जोधपुर ग्रामीण में प्रति कार्यालय, यहां से मेन बात याद रखना है, प्रति कार्यालय यानी प्रत्येक कार्यालय में 15 चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी जिनकी संख्या कुल कितनी होगी 255 की संविदा सेवा रक्षकों होमगार्ड ओब्लिक नागरिक सुरक्षा समय सेवक के माध्यम से वित्तीय वर्ष 2024-25 में दिनांक 1/3/2024 से 28/2/2025 तक अथवा नियमित पद भरे जाने तक जो भी पहले हो, ठीक है, तो बजट मद दो हजार दो हजार तिरपन डबल जीरो जीरो तिरानवे जीरो तीन के उपमद 41 संविदा व्यय के अंतर्गत लिए जाने की एदत द्वारा प्रशासनिक एवं वित्तीय स्वीकृति प्रदान की जाती है। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब सिंपल सा हमारा ये है कि यहां पर जो 17 नए जिले, देखिएगा आपने नाम सुना होगा कि 19 नए जिले बने ना, एक्चुअली उन 19 में से आप जयपुर शहर और जोधपुर शहर इन दो को निकाल दो, क्योंकि वहां पर पहले से जिला कलेक्टर है, पहले से है। तो यहां पर मेनली बात हो रही है जो 17 नए बने हैं उनके लिए। यदि आप थोड़ा सा एक सोचो कि उनमें जिला कलेक्टर वगैरह बिठाए जा रहे हैं तो इनकी संख्या फिक्स हो चुकी है, और जो नए और जिले बनाने की बात चल रही थी वो जिले नए नहीं बनाए जाएंगे। तो इस आधार पर आपको क्या देखना है कि राजस्थान का जो भूगोल है वो हमें नए सिरे से पढ़ना है या फिर पुराने सिरे से पढ़ना है। इसी मुद्दे के ऊपर मैं आपको वापस लिए चलता हूं। देखिएगा, अभी जितनी एग्जाम हुई है जिले बनने के बाद में, उनमें जो पुराना जीके था या पुराना भूगोल था वही आ रहा था, लेकिन आने वाले समय में हम पुराने के बेस पे ही नहीं चल सकते, हमें नया भी पढ़ना पड़ेगा।
कई लोग आपको ये भी कह सकते हैं कि जब तक गवर्नमेंट की ऑफिशियल बुक वगैरह ये चीजें नहीं आ जाती तब तक हम क्या पढ़े। देखिएगा, गवर्नमेंट की ऑफिशियल बुक आती है उसका हमें वेट नहीं करना। हम सिंपल सा थोड़ा थोड़ा जो चेंजेज है, जैसे मान लो कि लूणी नदी है, ठीक है, लूणी नदी है, लूणी नदी का पानी बालोतरा में जाकर खाला खारा हो रहा था भाई, बाड़मेर में, बालोतरा बाड़मेर पहले यही पढ़ते थे। अब बालोतरा नया जुड़ गया, बालोतरा नया जुड़ गया, सांचौर नया जुड़ गया, तो उनमें जिलों का नाम लेने में क्या हर्ज है? वहां पर जितने जिले पहले पढ़ रहे थे उनमें दो जिले और ऐड करने पड़ेंगे। इसमें तो हमें गवर्नमेंट के ऑफिशियल डेटा की जरूरत नहीं है, नहीं है ना। या फिर जैसे आपके भौतिक प्रदेश थे, थे पहले पढ़ रहे थे हम, ठीक है, जैसे मान लो कि मरुस्थल वाले एरिया में हम पढ़ रहे थे, तो मरुस्थल वाले एरिया में पहले जितने थे वो तो वही हैं, वो कहाँ जाएंगे? लेकिन जिनमें नए बन गए हैं, जैसे बालोतरा नया बन गया, अनूपगढ़ नया बन गया, बना है ना, तो इस प्रकार से इन जिलों को हम ऐड करते हुए पढ़ेंगे। उसी प्रकार से मैं जैसे बोलूं आपको कि घग्गर नदी, घग्गर नदी पहले हम बोलते थे कि गंगानगर हनुमानगढ़ में बहती है, लेकिन अब आज के बाद में ये पढ़ेंगे कि गंगानगर हनुमानगढ़ और अनूपगढ़ में भी बहती है। ये थोड़े थोड़े चेंजेस करने हैं आपको, ठीक है, और उसी के आधार पर आपको नया पढ़ना ही पड़ेगा, उसका कोई तोड़ नहीं है। जब तक ऑफिशियल डेटा आता है उनमें तो क्या चेंज होगा जो मैं बोल रहा हूं, एज इट इज वैसा ही रहेगा, बस थोड़ा सा चेंज ये करना है कि पहले दो जिले थे, अब तीन जिले पढ़ेंगे। अंतरराष्ट्रीय सीमा पे पहले हम चार जिले पढ़ा करते थे, अब दो और ऐड कर देंगे। कहां इश्यू है? और नए सिरे से नई geography, नए सिरे से नई rajasthan geography मैं लेके आ रहा हूं आपके लिए। इतने दिन सिर्फ वेट इसी का था कि एक बार ये जिले थोड़े से स्थायी हो जाए, और इतने टाइम का जो वक्त मिल गया हमें डेटा को अपडेट करने का भी थोड़ा टाइम मिल गया, जिससे कि हम आपके लिए एक बेहतरीन कोर्स लेके आए। साथ में देखिएगा कि नए सिरे से जो नए एमसीक्यूज होंगे आपके, यानी आपके जो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं नए आधार पर जो जिलों में चेंजेस हुए हैं, उनको भी हम इस कोर्स के साथ में आपको समाहित कराएंगे। ये आपके लिए कोर्स जो है, यानी कि आपके आने वाली जो सभी प्रतियोगी परीक्षाएं, चाहे आप ras की एग्जाम दे रहे हो, चाहे फर्स्ट ग्रेड, चाहे reet, राजस्थान पुलिस, पटवार, जितनी भी एग्जाम होती है राजस्थान सरकार द्वारा, उन सभी एग्जाम में ये अपना रहेगा कंटेंट। चलिएगा, आपको अपने ऐप का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है, और जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करते जाना। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, बाकी मुलाकात आपसे नेक्स्ट सेशन में होगी, तब तक के लिए बाय।